नमस्कार अमपीस न्यूज में आप सभी का स्वागत हैं नोन कर लें ताकि इस परकार की परते एक अपडेट आप पूंश के सबसे पहले तो चलिए शुरू करते हैं आज का इपोचेंट वीडियो तो दोस्तों माँ आपको बता दूं कि अनिल कुंबले ने जब पाकिस्तान के खिलाप एक पारी में दस विकेट लिये थे तो साइध ही किसी ने ये सोचा होगा कि कुछ साल बाद ही ऐसा नजारा फिर्शे देखने को मिलेगा जिया दोस्तों लेकिन ये हो चुका है दिल्चस्प बात ये है दोस्तों कि जो रिकोर्ड बार्ती टीम की और से बनाया गया था बिल्कुल वायरी कोड बार्त के खिलाब भी दुरा दिया गया है जियां दोस्तों आपको बदादू कि न्यूजिलेंड के अजाज पटेल ने मुंबई टेस्ट में बार्त की पहली पारी में सबी 10 विकेट जटक लिये है और दोस्तों न्यूजिलेंड का ये बोलर अजाज पटेल दुनिया के तीसरे गेंदबाज बन चुके हैं जिन्होंने 141 साल के टेस्ट इतियास में एक पारी में 10 विकेट लिये हैं और दोस्तों 141 साल के टेस्ट इतियास में अभी सिर्फ तीन ही गेंदबाज है जिनोंने ऐसा कारनामा किया है यानि एक पारी में 10 विकेट लिये हैं अजाज पटेल दुनिया के तीसरे गेंदबाज बन चुके हैं और सबसे पहले ये कारनामा इंगलेंड के जिम लेकर के दुआरा किया गया था उन्होंने 1956 में औरी आश्टेलिया के ahead मैंचेस्टर टेस्ट की एक पारी में 10 विकेट जटके थे और दोस्तो इसके बाद बात्य लेक सिपिनर अनिल कुम्ले ने 1999 में इस रिकोर्ड की बराबरी की थी तो दोस्तो न्यूजीलेंड की पूरी टेम के लिए इसके लावा अजाज पटेल के लिए ये बहुती बड़ा सक्सेस मॉमिंट हम कह सकते हैं इसके लावा अजाज पटेल के बारे में आपकी क्या राए है मुझे कोमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और दोस्तो अगर वीडियो आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों के बाद जुरूर शेयर करें तो दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई अपडेट के साथ